Dear students and viewers and all the candidates, Assalamu alaikum. So students and viewers and candidates, I hope कि आप सब ठीक होंगे। Phyinfo channel में आपको खुशामदीद। सो जैसा कि जो है वो हमने प्रीवियस वीडियो में आपको जो है वो IBA का जो टेस्ट चल रहे हैं फाइव टू फिफ्टीन ग्रेड के, उसका जो है हमने पेपर वन का जो science का पोर्शन है वो हमने आपसे डिस्कस किया था, उसके एमसीक्यूज़ जो है वो आपको बताए थे। इसी तरह से आज का पेपर भी जो है हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे और जो science का पोर्शन है ये हम जो है वो इसी वीडियो में आज डिस्कस करेंगे। सो, आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वो Candidates जो IBA का टेस्ट दे रहे हैं, फाइव टू फिफ्टीन ग्रेड का जो जॉब टेस्ट है ये दे रहे हैं, सो उनके साथ भी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। सो बढ़ते हैं स्टूडेंट्स आगे। तो science पोर्शन है हमारा जो है जिसमें टेन एम सी क्यूज़ होते हैं और जो है ये पेपर है आज का, यानी कि eighteen one twenty twenty three का। सो, इसमें स्टूडेंट्स जैसे कि प्रीवियस वीडियो में आ, जो है वो हमने आपको बताया था कि आ, जो है वो science के डिफरेंट फील्ड में से एमसीक्यूज़ आते हैं, जैसे कि कुछ physics के एमसीक्यूज़ शामिल हो गए, कुछ केमिस्ट्री के और कुछ बायोलॉजी के। आज का जो पेपर है इसमें जो है वो science के पोर्शन में सिर्फ physics के और बायोलॉजी के जो एमसीक्यूज़ हैं सिर्फ वो इंक्लूड हैं, केमिस्ट्री के शामिल नहीं हैं। सो ये जो है आज के पेपर में सिर्फ physics और बायोलॉजी के जो एमसीक्यूज़ हैं ये सिर्फ शामिल किए गए हैं टेन एमसीक्यूज़ में, पांच physics के, पांच बायोलॉजी के। सो स्टार्ट करते हैं। पहला एमसीक्यू है, पार्टिकल्स, एटम्स और molecules in solids remain in motion and that motion is limited to. So जो स्टूडेंट्स पार्टिकल और एटम की जो मोशन होती है सॉलिड के अंदर, आ, वो मोशन जो है आ, हमें बतानी है इसमें कि वो कौन सी मोशन होती है। सो स्टूडेंट सॉलिड के अंदर जो मॉलिक्यूल्स या पार्टिकल्स जो है वो मोशन में होते हैं, सो उनमें एक ही मोशन होती है, वो होती है वाइब्रेशनल मोशन। वाइब्रेशनल मोशन जो है उसमें वो रहते हैं सॉलिड के पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स और वो वाइब्रेट करते रहते हैं। वाइब्रेशनल मोशन कहते हैं कि जब भी कोई पार्टिकल या मॉलिक्यूल अपनी मीन पोजीशन से back and forth motion perform करेगा या to and fro motion perform करेगा, उसको वाइब्रेशनल मोशन कहते हैं। सो ये जो है वो वाइब्रेशनल मोशन में जो है वो रहते हैं। और जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं कंटेनर में वो रैंडम मोशन के अंदर रहते हैं, ये याद रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। Proton and neutrons are collectively known as. Proton और न्यूट्रॉन को कलेक्टिवली न्यूक्लियॉन्स कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी दुरुस्त है, न्यूक्लियॉन्स। थर्ड एमसीक्यूज के ऊपर बढ़ते हैं। Which of the following is not magnetic material. इसमें से कौन सा आ, जो ऑप्शन दुरुस्त है कि जो मैग्नेटिक मटेरियल नहीं है। सो स्टूडेंट्स इसमें जो है वो पेपर क्लिप मैग्नेटिक मटेरियल नहीं है, कोइन भी मैग्नेटिक मटेरियल नहीं है, क्योंकि कोइन जो है वो आ, किस मेटल का बना हुआ है यहाँ ये शो नहीं कराया गया, सो लिहाजा इसको हम आ, जो है वो मैग्नेटिक मटेरियल नहीं कह सकते। इरेजर भी नहीं होता। आयरन नेल, आयरन नेल जो है ये मैग्नेटिक मटेरियल होता है। आयरन नेल जो या कील जिसे कहते हैं वो जो है वो मैग्नेटिक मटेरियल जो है वो होती है। उसको मैग्नेटाइज भी किया जा सकता है, यानी कि मैग्नेटाइज का मतलब होता है उसको एक मैग्नेट की तरह भी बनाया जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। Fourth MCQs and iron nail can be magnetise by. अब दूस उसके बाद ही एमसीक्यूज में ये पूछ रहे हैं आयरन नेल का ही बता रहे हैं कि आयरन नेल को कैसे मैग्नेटाइज जो है वो किया जा सकता है, या जो है वो आयरन नेल को मैग्नेटाइज कर सकते हैं किसके ज़रिए। हैमरिंग के ज़रिए नहीं, हैमरिंग के ज़रिए भी नहीं कर सकते। हीटिंग, हीटिंग के ज़रिए भी नहीं कर सकते। Passing and current, electric current around it, electric current को उसमें से पास करके जो है वो उसको मैग्नेटाइज किया जा सकता है, uh, या फिर जो है वो उसके अराउंड में, यानी कि उसकी सराउंडिंग में जो जो है वो वायर होंगी जिसमें करंट फ्लो हो रहा होगा उसके करीब उसको रख के जो है वो मैग्नेटाइज किया जा सकता है। क्योंकि जब हम जो है वो आयरन नेल को करंट के करीब रखेंगे तो करंट के करीब जो है वो मैग्नेटिक फील्ड होती है, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो उस आयरन नेल को मैग्नेटाइज कर देगी। सो इस तरह से फिर वो जो आयरन नेल होगी वो भी एज अ मैग्नेट बिहेव करेगा। सो ये जो है ऑप्शन डी इसका दुरुस्त है। आगे बढ़ते हैं। Force that stops thing from moving easily is known as. ये तो बहुत आसान है कि जो चलती हुई चीज़ को जो है वो फोर्स रोक दे, ऐसी फोर्स जो है वो क्या कहलाती है। जो मूविंग ऑब्जेक्ट होते हैं उनको रोकने वाली फोर्स जो है ये फ्रिक्शनल फोर्स होती है। सो ऑप्शन बी दुरुस्त है, फ्रिक्शन।
आगे बढ़ते हैं students, the sky divers use a parachute to easily descend towards the earth because it, यानी कि जो स्काई डाइवर्स होते हैं वो आसानी से जो है वो ज़मीन पर आ जाते हैं, आ, वो किसकी वजह से? Increase air resistance, decrease air resistance, decrease in decrease air friction, speed up. So students, जब स्काई डाइवर्स नीचे आते हैं तो उस वक्त ग्रेविटी उनको बहुत ज़्यादा फोर्स लगा के खींच रही होती है और उस कंडीशन में एयर रेजिस्टेंस नाकाफ़ी होता है। सो, उस एयर रेजिस्टेंस को बढ़ाने के लिए, बैलेंस करने के लिए पैराशूट को खोलते हैं ताकि एयर रेजिस्टेंस बढ़ जाए। सो एयर रेजिस्टेंस बढ़ जाता है तो आसानी के साथ जो है वो स्लो स्पीड में, यूनिफॉर्म स्पीड में जो पैराशूट, जो स्काई डाइवर है वो पैराशूट यूज़ करके नीचे आ जाता है। तो इसका ऑप्शन जो है वो बी है, decrease increase air resistance. Option A जो है वो इसका दुरुस्त है, एयर रेजिस्टेंस को बढ़ाने के लिए। आगे बढ़ते हैं, amphibians lay their eggs in on. Amphibians student ज़्यादातर जो पानी में रहने वाले जानवर होते हैं उनको एम्फीबियंस कहते हैं और वो अपने जो एग्स हैं वो वाटर में ही रखते हैं। सो ये बायोलॉजी का पोर्शन यहाँ से शुरू हो गया है, पांच एमसीक्यूज बायोलॉजी के। आ, अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं, organism that eat all the dead and waste products and returning useful element to soil and environment is known as. So इसका ऑप्शन है स्टूडेंट्स डीकम्पोजर। सो स्टूडेंट्स इसका ऑप्शन ए दुरुस्त है, decomposer. Animals that eat only animals are called. वो जानवर जो जो है वो दूसरे जानवरों को जो है वो खाते हैं, जो है वो कार्निवर्स कहलाते हैं। सो कार्निवर्स ऑप्शन बी जो है वो दुरुस्त है। Materials from which current passes through are, वो मटेरियल जिसमें से करंट पास हो जाए उनको, उस मटेरियल को जो है वो कंडक्टर कहते हैं। कंडक्टर्स में से करंट आसानी से पास हो जाता है, इंसुलेटर में से पास नहीं होता, नॉन कंडक्टर में से भी पास नहीं होता और नॉन मेटल से भी पास नहीं होता। सो ये स्टूडेंट्स, ये जो है वो आज का जो है वो science, आज के पेपर का science पोर्शन जो आपसे डिस्कस किया। I hope कि ये आपको जो है वो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। इसमें कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। इसी तरह से जो आगे भी टेस्ट होंगे इसके, उसके भी जो है वो science के एमसीक्यूज़ आपके साथ शेयर करते रहेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपना ख्याल रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।